हेलो दोस्तों, मिश्रित भिन्न को सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका देखिए। दिया हुआ है 78 two by nine plus twenty two five by nine. Integers को अलग ले लेंगे और फ्रैक्शंस को अलग ले लेंगे, यानी कि 78 प्लस 22 इन दोनों को अलग ले लिया, प्लस का साइन, बाद में fraction को अलग से लेंगे, इन दोनों को जोड़ के आया 100 और इन दोनों को जोड़ने से क्या आएगा, देखिए यहाँ पर हर में 9 और 9 दे रखा है तो हर में 9 आ जाएगा, अंश में कितना आएगा, 5 प्लस 2 7। उम्मीद करते हैं आपको भिन्न जोड़ना आता होगा। बस क्या करना है, इन लोगों को चिपका दीजिए, 100 सही सात बटे नौ इसका आंसर हो गया है। तो दोस्तों आपने देखा कितना आसान तरीका था, उम्मीद करते हैं तरीका अच्छा लगा होगा। आइए एक नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं। नेक्स्ट मिश्रित भिन्न है 16 सही सात बटे नौ प्लस अठारह सही आठ बटे नौ। सबसे पहले पूर्णांकों को अलग रख लीजिए, अलग में जोड़ेंगे और फिर उसके बाद में भिन्नों को अलग जोड़ना है, प्लस का साइन सात बटे नौ प्लस आठ बटे नौ, ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई है। इन दोनों को जोड़ने के बाद आया चौंतीस प्लस के, दोनों में समान हर है, बटे में नौ आ गया, इन दोनों को जोड़ लेंगे तो कितना आया पंद्रह। अब आपको यहाँ पर चिपकाना नहीं है जैसे कि हमने पहले किया। पंद्रह क्या है, नौ से बड़ा है, भाग जा रहा है तो इसको भाग कर लेंगे। अगर भाग करेंगे तो क्या जाएगा, नौ एकम नौ और कितना बचेगा छह, तो यहाँ पे लिखेंगे छह बटे नौ और जो एक आया है वो आगे बढ़ा देंगे, चौंतीस में जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, चौंतीस और एक पैंतीस। अब इसको चिपका के आंसर आ जाएगा, तो आंसर हो गया है पैंतीस सही छह बटे नौ। उम्मीद करते हैं ये ट्रिक बहुत ही अच्छी तरीके से आपको समझ में आ रही होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो सबसे पहले पूर्णांकों को अलग रख लेंगे, फिर क्या करेंगे, प्लस का साइन लगाएंगे और भिन्नों को अलग से रखेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जो हर है वो समान नहीं है, तो समान करने के लिए दो तरीके हैं, या तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो या एलसीएम ले लो, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई का मतलब है इसकी गुणा इससे करेंगे और इसकी गुणा इससे कर देंगे, ठीक है। प्लस का साइन तीन तिया नौ बटे में इन दोनों की गुणा करके लिखेंगे चार तिया बारह। क्या किया हमने, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, दो की गुणा चार से और तीन की गुणा तीन से, हर में इन दोनों की आपस में गुणा कर दी। तो दोस्तों अब देखिए कि जो सत्रह है वो बारह से बड़ा है, भाग जा रहा है, तो इसको भाग करिए, ठीक है। तो बारह एकम बारह कितना बचा, पांच। तो ये जो एक आया है भागफल तो इसके साथ में जुड़ जाएगा, यानी कि चार प्लस दो प्लस एक कितना हो गया, सात, प्लस के साइन। यहाँ पर जो शेषफल बचा था कितना था, पांच, पांच बटे बारह। बस अब क्या करना है, इसको चिपका दीजिए, यही आंसर हो गया सात सही पांच बट्टे बारह। उम्मीद करते हैं वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। दोस्तों अगर इन मिश्रित भिन्न को हम बेसिक मेथड से करते तो कैसे करते, चलिए वो भी देख लेते हैं। बेसिक मेथड में।
78 गुणा नाइन और जो भी आएगा उसमें दो जोड़ देंगे तो अठहत्तर की नौ से गुणा करी कितना आ गया? सात सौ दो, ठीक है? इसमें फिर दो जोड़ देंगे, बटे में आ जाएगा नौ, इतनी बात सही है, प्लस के साइन। बाईस की नौ से गुणा करी, नौ दूनी अट्ठारह का आठ, नौ दूनी अट्ठारह और एक उन्नीस, एक सौ अट्ठानवे में फिर ये पांच जोड़ देंगे, पांच जोड़ दिया बटे में नौ, सात सौ दो प्लस दो सात सौ चार बटे नौ प्लस का साइन एक सौ अट्ठानवे और पांच दो सौ तीन बटे नौ। हर समान है इसलिए हर में नौ आएगा, सात सौ चार और दो सौ तीन को जोड़ा तो कितना आ गया? नौ सौ सात। और सॉल्व करेंगे, नौ एकम नौ, जीरो जीरो, सात बच गया, सौ सही सात बटे नौ, इसका आंसर हो गया है। तो दोस्तों आपने देखा ना बेसिक मेथड में कितना टाइम लगना है, जबकि हमने जो शॉर्ट ट्रिक देखी उसमें क्या करेंगे, सीधे सीधे पूर्णांकों को जोड़ लेंगे, अठहत्तर प्लस बाईस सौ हो गया। उसके बाद हर देखेंगे, हर अगर समान है तो हर को हर की जगह पर लिख लेंगे और इन दोनों को जोड़कर लिख देंगे, यही आंसर हो गया है। उम्मीद करते हैं बात अच्छी तरीके से समझ में आई होगी। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।